Hello students, Vinay Mishra this side, welcome to your channel Real Concept. जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा कि आज हम लोग बातचीत करेंगे यूपी Polytechnic group A के लिए, यानी कि कितने नंबर्स चाहिए आपको government college पाने के लिए, कितने नंबर चाहिए आपको government college पाने के लिए, उसकी हम लोग बातचीत करेंगे। और कितने क्वेश्चंस आपके सही होने चाहिए उसकी भी बातचीत करेंगे हम लोग। कैटेगरी वाइज कितना कट ऑफ जाते हैं general के लिए, Obc के लिए, st/sc के लिए कितने कट ऑफ जाते हैं, उसको हम लोग बातचीत करने वाले हैं इस वीडियो में कैटेगरी वाइज। और पूरा हम लोग आज स्ट्रेटजी भी इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं कि कैसे आप पढ़ाई करेंगे तो government college आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। मैं बातचीत कर रहा था यूपी Polytechnic की, मैं किसकी बात कर रहा था, यूपी Polytechnic group A के लिए बात कर रहा हूँ। आपको पता है जो एग्ज़ाम डेट है कब है, 5 जुलाई 2020 को आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। और आपको पता है कि कोई डेट फिक्स नहीं, ये तो मतलब, अ, जे डब्ल्यू सी यू पी की साइट से मतलब ये अनाउंसमेंट हो चुका है कि 5 जुलाई को आपका पेपर होगा, लेकिन अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरा देश, पूरा विश्व ग्रसित है, तो डेट चेंज भी हो सकता है, लेकिन हम लोग को 5 जुलाई को मान के चलना है कि हमारा एग्जाम होने वाला है, ठीक है। आप लोगों को पता है, मैं थोड़ा सा ऊपर ही ऊपर कुछ चीज़ें मैं बता लेता हूँ। आपको पता है कि group A में कितने क्वेश्चंस होते हैं, 100 क्वेश्चंस होते हैं, 100 क्वेश्चंस होते हैं। कितने नंबर के, 400 मार्क्स के। यानी कि ये क्वेश्चन कितने नंबर का होता है बालक, 4 नंबर का। ये क्वेश्चन कितने नंबर का होता है, 4 मार्क्स का। और यहाँ पे आप लोगों को यूपी Polytechnic वाले बिल्कुल आप लोग ये ध्यान रखिए कि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी होता है, यानी कि आप क्वेश्चन गलत करेंगे तो आपका मार्क भी कटेगा। निगेटिव मार्किंग कितना होता है, 1/4 निगेटिव मार्किंग होता है। इट मीन्स अगर ये क्वेश्चन गलत करेंगे तो आपका एक नंबर कट डिडक्ट हो जाएगा, कट जाएगा। तो आपको कोशिश करना जितने क्वेश्चन आपको अच्छे से आ रहे हैं उतने क्वेश्चन आप लोग करने हैं। और लास्ट में अगर लगता है कि क्वेश्चन बहुत कम कर पाए तो एक आध तुक्का लगा देना, हो सकता है सही हो जाए। लेकिन आपको कोशिश क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें क्या करना है, सही आंसर्स पे ट्रिक लगाने हैं, ठीक है। और जो 100 क्वेश्चंस होंगे आपको पता है 50 क्वेश्चंस मैथ्स के होंगे, प्लस 50 क्वेश्चंस किसके होंगे, साइंस के होंगे, ठीक है। यानी एक क्वेश्चन दो चार नंबर का कितना हो जाएगा, मैथ होगा आपका 200 मार्क्स का, मैथ कितने का होगा, 200 मार्क्स का। और साइंस में आपका बायोलॉजी नहीं रहेगा, सिर्फ फिजिक्स और Chemistry रहेगा। फिजिक्स के कितने क्वेश्चन, 25 क्वेश्चंस, और Chemistry के 25 क्वेश्चन। कितने नंबर के, 100 नंबर का Chemistry फिजिक्स और 100 नंबर का Chemistry और, और 100 नंबर का फिजिक्स।
ठीक है, यानी 200 प्लस 200 कितना हुआ टोटल 400, यानी 400 का आपका पेपर होने वाला है। आप तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे, RealConcept आपको बहुत सारी चीज़ें मिल रही होंगी, time to time physics chemistry math की क्लासेज आपको मिल रही होंगी। अब मैं अब मेन मुद्दे पे हम लोग बातचीत करते हैं कि कितने नंबर पे आपको कॉलेज मिल जाएगा। ठीक है, गवर्नमेंट देखो मैं आ, ऐसा फिक्स नहीं कितने नंबर आपको government college मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे काउंसलिंग होता है, कई चरणों में, कई स्लॉट्स में काउंसलिंग होती है, फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग होती है, first round second round, cut off के हिसाब से कई राउंड में काउंसलिंग होती हैं। काउंसलिंग के बारे में भी मैं बताऊंगा, RealConcept पे सारी सूचनाएं आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस आप लोग RealConcept से जुड़े लिए सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। ठीक है, तो government college आपको पाना है तो आपको पता है 400 नंबर में से, मैं मिनिमम बता रहा हूँ, ठीक है, मैक्सिमम तो आप 400 नंबर भी लाइए तो बहुत अच्छा है। ठीक है, मैं कट ऑफ बता दे रहा हूँ। ठीक है, अगर आप government college पाना चाहते हैं तो general वालों की मैं पहले बातचीत कर लूँ तो आपको कम से कम 260 प्लस होना चाहिए, या 250 या 260 प्लस आपको होना चाहिए, तब आपको government college ईजिली मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब ये डिपेंड करता है कि उस समय का कट ऑफ कितना गया, उस समय का कट ऑफ कितना गया, कट ऑफ के हिसाब से क्या होता है, मेरिट लिस्ट तैयार होती है, फिर उसके बाद से कॉलेज आपको प्रोवाइड कराया जाता है। ठीक है, अगर मैं Obc की बातचीत करूं तो Obc में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, आपको लगभग 240 के करीब में आपको आना पड़ेगा, 230-40 के करीब में, तब आपको government college मिल सकता है। कट ऑफ के हिसाब से मैं बार बार आपको क्या बता रहा हूँ कि कट ऑफ के हिसाब से कितना कट ऑफ जा रहा है उसके हिसाब से सारी चीज़ें हो रही हैं। ठीक है, अगर st/sc की बातचीत कर लें तो लगभग 180 प्लस रहेंगे तो ईजिली उनको कॉलेज मिल जाएगा। और किस पे डिपेंड करेगा, कट ऑफ पे डिपेंड करेगा, कितना कट ऑफ इनका जा रहा है। ठीक है, अब हम लोग बातचीत कर लेते हैं राइट आंसर्स, यानी आपके जो 100 क्वेश्चंस होते हैं, 100 क्वेश्चंस होते हैं, आपको कोशिश करना है 70 क्वेश्चन तो आप लोग एकदम सही करके आइए। कितने क्वेश्चन? 70 क्वेश्चन एकदम आपके राइट होने चाहिए, कहीं से कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर आप 70 क्वेश्चन सही सही करके आते हैं तो मुझे लगता है कि अच्छा खासा government college आपको मिल जाएगा। और फर्स्ट राउंड में नहीं मिलता है तो सेकंड राउंड में आपको ज़रूर मिल जाएगा, लेकिन फर्स्ट राउंड में मुझे उम्मीद है कि मिल जाएगी। ठीक है, तो आपको क्या करना है, कोशिश करना है 70 क्वेश्चन हम लोग एकदम सही सही करके आए। ठीक है, और, और मैं आपको बता दूं, कट ऑफ के हिसाब से आ, वो होता है, मेरिट लिस्ट तैयार होती है आपकी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं कि कुछ Strategy बता देता हूँ, कुछ प्लानिंग मैं बता देता हूँ। अगर आप RealConcept पे हैं तो आपको क्या करना है, कुछ मैं Strategy बता, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि लास्ट मई तक, ठीक है, मई के लास्ट तक हम लोग फिजिक्स, Chemistry और मैथ का पूरा Concept क्लियर करेंगे। और उसके बाद हम लोग उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। ऑलरेडी हमने ग्रुप में पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया है, Chemistry का प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ 50 क्वेश्चंस का पीडीएफ हमने प्रोवाइड कर दिया है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। तो आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी, बच्चे क्वेश्चन कर भी रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और कहीं दिक्कत कोई आती है तो व्हाट्सअप नंबर पे हमें क्या करिए, मैसेज करिए, आपको पूरा सपोर्ट यहाँ से मिलेगा। व्हाट्सअप नंबर हमारा आपको पता भी है, जिसको नहीं पता जान जाए, nine four one two six eight seven three two eight official number है RealConcept पे। यहाँ पे आप लोग संपर्क करेंगे, आपको सारी सुविधाएँ यहाँ से मिलेंगी, पीडीएफ मिलेंगी, सारी चीज़ें आपको टाइम टाइम पे मिलती रहेंगी, ठीक है। तो ये रहा कि हम लोग कब तक Syllabus ख़त्म करेंगे, टिल मई या फिर फर्स्ट वीक ऑफ जून में हम लोग Syllabus को कवर कर लेंगे, ठीक है। और आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों की कुछ प्लानिंग है, आप लोगों को क्या करना है, पर डे कम से कम मिनिमम मैं बता रहा हूँ, मिनिमम फाइव आवर की स्टडी करिए कम से कम आप लोग। कितने घंटे की, फाइव आवर की स्टडी करिए, जिसमें आपको क्या करना है, ईच चैप्टर का, ईच चैप्टर का कॉन्सेप्ट पहले पढ़ना है, टॉप ट्वेंटी टॉप टेन के चक्कर में नहीं पढ़ना। क्या करना है, पूरा कॉन्सेप्ट आपको पढ़ना है। क्या करना है, पूरा कॉन्सेप्ट आपको पढ़ना है। पहला स्ट्रेटजी मैंने क्या बताया, कॉन्सेप्ट क्लियर करें, यानी जितने भी Syllabus के चैप्टर्स हैं क्या करें, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करें। फिर क्या करें, क्वेश्चंस करें, क्वेश्चन जितने भी उस जो भी Concept सपोज दैट आपने क्या पढ़ा, आ, आपने समझ लो इंपॉर्टेंट गैसेज पढ़ लिया पूरा, पहले क्या करो कॉन्सेप्ट पढ़ लो, फिर क्या करो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रैक्टिस रेट से सॉल्व करो। अब जैसे ही पूरा Concept ऑफ Syllabus कवर कर लेते हैं उसके बाद क्या करना है, तीसरा काम करना है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाने हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको लगाने हैं, जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन कौन सा क्वेश्चंस पूछा जाता है, पैटर्न पता चलेगा। क्या पता चलेगा, पैटर्न आपको पता हो जाए कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आपको कोई भी दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा Vinay Mishra की तरफ से, कहीं से कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है, आपको कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले दिन अगले वीडियो के साथ। Thank you so much. RealConcept.